जैसे ही हम कंसीव करते हैं, अपने होने वाले बच्चे को लेकर के बहुत सारे टिप फॉलो करते हैं जो लोगों के द्वारा बताए जाते हैं या फिर जितनी हमें जानकारी होती है या लोगों से जो हमें जानकारी मिलती है। तो बच्चे को लेकर के हर एक प्रेग्नेंट वुमेन मन में बहुत सारे अच्छे अच्छे विचार रखते हैं। क्यों रखते हैं? कि उनका बच्चा, होने वाला बच्चा गुणी हो, संस्कारी हो, प्रतिभावान हो और जो लोगों के द्वारा बताए जाते हैं हर एक टिप को बहुत ही अच्छे से फॉलो करते हैं, क्योंकि बच्चे गर्भ में ही संस्कार सीखने शुरू करते हैं। जो भी हम करते हैं, कहते हैं ना, अगर हंसते हैं तो हंसता है, रोते हैं तो रोता है। तो इसी तरह से हम जो भी काम कर रहे होते हैं बच्चे पे इफेक्ट पड़ता है और बच्चे उसे फॉलो करते हैं गर्भ से ही। इसीलिए सोलह संस्कारों में से गर्भ संस्कार को सर्वप्रथम संस्कार माना गया है। ज्योतिष और वास्तुशास्त्र के अनुसार प्रेग्नेंट वुमेन के लिए भी कुछ ऐसे नियम हैं जिसे प्रेग्नेंट वुमेन को ज़रूर फॉलो करने चाहिए, नहीं तो होने वाले बच्चे पे नकारात्मक असर पड़ता है। तो हम बात कर रहे हैं क्या-क्या फॉलो करना चाहिए जो बहुत ही ज़रूरी है गर्भवती महिलाओं के लिए। तो मेरे वीडियो पे अंत तक बने रहें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए आज हम ज्योतिष और वास्तुशास्त्र का क्या कहना है, हम उसी से रिलेटेड कुछ बातें यहाँ पर करेंगे जिसे प्रेग्नेंट वुमेन्स को ज़रूर फॉलो करना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट है कि गर्भवती महिला के कमरे में हिंसक जानवर, मतलब बहुत ही जो खूंखार हैं वैसे जानवरों का पिक्चर कमरे में नहीं होना चाहिए। जैसे बाघ है, टाइगर और लायन, ये सब का चित्र अपने कमरे से हटा दें जब तक आप प्रेग्नेंट हैं। डिलीवरी के बाद वापस इसे अपने कमरे में लगा सकते हैं। इसके अलावा आप युद्ध मतलब कि लड़ाई वाली वैसे भी फोटो आपके कमरे में नहीं होने चाहिए। इसके अलावा आपके पितरों का भी फोटो कमरे में नहीं होना चाहिए। इससे क्या होता है, निगेटिव एनर्जी का संचार होता है कमरे में, जो खास करके बच्चे पे नकारात्मक असर डालती है। दूसरा है, प्रेग्नेंट वुमेन अपने बाल खुला न रखें। इससे क्या होता है, निगेटिव एनर्जी शुरू होती है और बच्चे पे इसका बुरा असर पड़ सकता है। खास करके रात में अपने बाल बांध करके ही सोएं, इससे पॉजिटिव एनर्जी होगी और बच्चे के हेल्थ पर अच्छा असर आएगा। तीसरा पॉइंट है, pregnant वुमेन की बेड भी टूटी नहीं होनी चाहिए और न ही उनके रूम में कोई टूटी फूटी चीज़ें, फालतू की चीज़ें मतलब नहीं होनी चाहिए रूम में। इससे क्या होता है, निगेटिव एनर्जी में बढ़ोतरी होती है। कोई भी टूटी फूटी सामान ऐसे भी घर में नहीं रखना चाहिए। तो खास करके उनके कमरे में, pregnant महिला के कमरे में टूटी फूटी या टूटी बेड नहीं होनी चाहिए, ताकि निगेटिव एनर्जी ना रहे रूम में और बच्चे पे इसका असर ना पड़े। तो ऐसे रूम को अच्छे से ढंग से सजा करके रखें, व्यवस्थित हर एक चीज़ को व्यवस्थित रखें, ढंग से रखें, ताकि पॉजिटिव एनर्जी का संचार हो और बच्चे पे इसका अच्छा असर पड़े। फोर्थ पॉइंट है कि pregnant वुमेन का रूम साफ साफ हो, मतलब साफ सफाई पे अच्छे से ध्यान दें, अच्छा सा सजा हो। जैसे फोर्थ पॉइंट में ही मैंने बोला, सॉरी थर्ड पॉइंट में मैंने बोला, फोर्थ पॉइंट उसी से रिलेटेड है कि आपका कमरा साफ हो, साफ सफाई पे ज़्यादा ध्यान दें, कमरा सुसज्जित हो, ढंग से सजा हो, हर एक सामान अच्छे से अरेंज करके रखें ताकि हमेशा पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता रहे। और पांचवा सबसे लास्ट पॉइंट जो कि बहुत ही खास है, एक पॉइंट pregnant वुमेन के साथ साथ उनके हस्बैंड के लिए भी है। मतलब नौ महीने हस्बैंड और वाइफ, मतलब होने वाले दंपति, मतलब माता पिता, होने वाले माता पिता दोनों के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है पूरे नौ महीने। तो ये पॉइंट है कि ऐसे तो दक्षिण दिशा में सर रख कर के सोना मना होता है, लेकिन pregnant के दिनों में पूरे नौ महीने पति पत्नी दोनों को दक्षिण दिशा में सर करके सोना चाहिए, क्योंकि दक्षिण दिशा पितरों का दिशा माना गया है। अगर हम दक्षिण दिशा में पैर करके सोएंगे तो पितर नाराज हो सकते हैं। इसलिए खास करके नौ महीने पूरे pregnancy के दिनों में दक्षिण दिशा में सर करके सोना चाहिए ताकि पितर खुश रहें और हमारे आने वाले बच्चे का मतलब फ्यूचर अच्छा हो और उनका हेल्थ अच्छा हो, संस्कारी हो, गुणी हो और प्रतिभावान हो। तो इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रख करके अपने पूरे नौ महीने मतलब pregnancy के पूरे दिनों को अच्छी तरह से खुश होकर के खुशनुमा तरीके से व्यतीत कर सकते हैं, स्पेंड कर सकते हैं, अपना एंजॉय कर सकते हैं pregnancy के दिनों को। आई होप ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर और हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपना और अपने बच्चे का ख्याल रखें।